सबसे पहला दोपेशना सुट कैसे कलेटें और चैसे कल्कूलेट करते हैं और घ्री जचना अगर कैसे कल केल्याद करें न्याहिक सब्सक्रिप्शन ऑफ शेर्स हुआ है तो बटा उस केस में हमें एप्लाइड और अलॉटेट का फॉर्मला समझने आना चीए क्यों आना चीए चलो उसके लिए एक पहले समझते हैं मान लो आप लोगों को यह एक एग्जांपल दिख रहा होगा ध्यान से समझना एक्स लेट कंपनी है उन्होंने इस्यू किया 10,000 शेर्स एक शेर दस रुपए का है जिसमें बटा कंपनी अप्लिकेशन पर दो रुपए लेगी अलॉट्मेंट पर तीन प्पूब्लीग ने सबस्क्राइब के है 15,000 शेर्स तो मेरे साब से संबच्चों को समझना है कि वरा सबस्क्राइब का कि अधूवान तो ओन पहली चीज़ तो यह रही बटा कि ऑवरह सब्सक्राइब ने बड़े आराम से समझते हैं क्यों समझते हैं क्योंकि विटा सब्सक्राइब शेयर इस ग्रेटर दान इशूट यह तो गया पहला पॉंसेट अब अगर आप ना इसके पहली स्टेट्मेंट देखे जरब एक पॉइंट रमेश शेयर होल्डर अलॉटेट फाइफंट शेयर यह टो में निए को अगरा द्यान से देखो तो दो सुंसेयर एंट जरब पहीं मतलब कुछ coisas करें जो हमारे शेयर होल्डर हता है कि वह शेयर को क्या करेंगा पॉन-टॉ आव अगए अगए डिन्स यह सब्सक्राइब करता है वो से अपड़ाइब करता है पूले अभड़ा ईग्यां यह सब्सक्राइब करती है बड़ाइब कर नि घर कि आपको ना इस वारे question में घ्यान से देखो तो question में लिखा क्या है बटा कि रमेश एक shareholder है जिसको a lot 500 shares हुए सिंस ये over subscription का case है तो definitely उसने apply ज़्यादा कियोंगे हाँ या ना क्योंकि देखो बटा अगर आप ज्यान से देखो तो over subscribed है total subscription कितना है 15,000 जिसमें से एक shareholder कौन होगा रमेश अब रमेश का आपको ये बताए कि उसको कितने share a lot हुए है लेकिन आपको ये नहीं पता कि उसने कितने share apply किया है अब उसके लिए फिर हमें एक formula समझना होगा हमें उसका formula समझना होगा कि उसने कितने share apply किये है अब बेटा number of share applied का formula होता है total share applied upon total share allotted into number of share allotted to shareholder अब ज्यान से समझना विटा कुछ keywords है ज्यान से समझ लेंगे आप लोग टोटल एप्लाइड यानि पब्लिक ने टोटल एप्लाइड इतने कि हैं तो बेसे कि हम यहाँ पर कौन से share की बात कर रहे है total subscribe share and total allotted मतलब company allot करती है company क्या करती है company क्या करती है issue करती है अब इसका मतलब यहाँ पर यह हुआ ठीक है ध्यान से समझना इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ बटा कि रमेश के अगर हम बात करें तो रमेश ने अलॉट रमेश को कितने हुआ 500 शेर तो हमें उसका find out करना हुआ कि रमेश के applied शेर कितने है रमेश के applied शेर कितने है तो बेटा जी जरा फॉर्मला देख करके बताए फॉर्मला जैनके टोटल कितने शेर अप्लाई किये थे यानी टोटल कितने सब्सक्राइब किये थे सॉल्व करें यहां से निकल के आ जाएगा कि उसको उसने कितने शेर अप्लाई कि दे रमेश ने कितने शेर अप्लाई कि दे 750 शेर और उसको अलॉट कितने शेर्स हुए दे पहले बताओ यह बाद सब्सक्राइब आ गई है ओके देन उसके बाद विटा एक और सुरेश सुरेश का आपको क्या मेंशन है विटा कि सुरेश ने एप्लाई 1200 शेर्स के लिए है ठीक है लेकिन उसको अलॉट कितने हुए यह चीज़ पता चला आपको अगे तो हमें उसमा क्या फाइंड आट करना होगा बिटा नंबर ओफ शेर्स लोटेट फार्मला इस टोटल शेर अलॉटे तोटल कितने शेर कंपनी ने अलॉट यानि इसुदित एटें तेन ताउजन डिवाइड बाई टोटल शेर एप्लाइड यानि पॉबिक ने टोट अब हम इसे सॉल्फ कर लेते हैं तो अगें दिस विल भी एट हैंट राइट राइट यहां से निकल के आ जाएगा कि रमेश सुरेश ने एप्लाइट के लिए क्या था लेकिन अलॉट 800 शेर्स हुए हैं तो क्या सारे बच्चे को यह फॉर्मला समझ में आ गया टोटल शेर अप्लाइट और टोटल शेर अलॉट है वाला को टॉपिक का नाम नहीं है यह कैलकुलेशन का बार्ट होता है से एवर्यवन क्लियर मैंने सबसे पूछा है इंपोर्टन टॉपिक है यह चौंड ठीक है अब पॉइंट या का अटा है कि हमने सीखि इसका रॉल क्या है मिलां इंपॉर्टेसं से क्या फाइदा है चाल अब मैं आपको तो बताता हूं कि इसका मेजर रूल क्या है तो ध्यान से देखें अभी हमने क्या क्या गवा तो रमेश का हमें यह निकल क्या था विटा कि रमेश एप्लाइड फॉर 750 शेर्स एंड रमेश को अलॉट हुए थे विटा 500 शेर्स सिमिलरली हमने सुरेश का भी कैल्किलेट के विटा सुरेश एप्लाइड अब आप ध्यान से देखो तो दोनों के दोनों शेर्स अब एक बार बताओ ऑवर सबस्क्रिप्शन का केस है यह चीज़ अगर आप व्यान से देखो तो बड़े आराम से आपको देख के समझ में आ रहा होगा कि ओवर सबस्क्रिप्शन का केस है कि आप लोगों को आपफ़ से बहुत कि कैलकुलेशन मैं करूंगा सुरेश की कैलकुलेशन आप लोग करेंगे बेटा सबसे चैलकुलेशन प्रस की कैलकुलेशन पर आते हैं इक बात बताओ के progress कि केस में application for को कुंक से share से मंटिप्लाई करते है ओर इतना अफ फाag है और आड दो कि यह कुऄने हैसे क्ट्रेश से मोटिपलाई करते है सब्सक्राइब शेयर ठाल अब आप बताओ मुझे ज़रव्ह बने मेस के सब्सक्राइब दो शेयर यानि applied share कितने हैं अब बिएन से calculation आप देखें गें तो रमेश ने रिटा application call दिया के ज़ान से समझेड़ रमेश दे आप्लीकेशन दिया है seven 50 ृपीज लेकिन हम तो उसने हमें पेई किया है फिफ्टीन अंडड़ बट हमने मांगा था थाउसन रूपीज तो उसने हमें कितना एक्स्ट्रा पेई किया बटा ओके अगर रिजेट ना लिखाओ बटा तो हम इस एक्सेस अमाउंट को क्या करते हैं अजस्ट करते हैं अलॉट्मेंट बॉल में अब आप एक बाद बताओ जब हम रमेश का अलॉट्मेंट वैल्ल्यू फाइंड आउट करेंगे तो इसूद शेयर या सब्सक्राइब शेयर इसूद शेयर और इसूद है बटा कितने 500 शेयर और अलॉट्मेंट है तीन रुपए का तो बटा हम रमेश से 500 शेयर पे 3 रुपए यानि अलॉट्मेंट मागेंगे 1500 रुपीज तो अब एक बात बताओ हमें रमेश से चाहिए ते 1500 क्या रमेश का कोई अमाउंट अल्रेड हमारे पास अजयर करना है कितना अमाउंट ऑगे से उसके 500 हमारे पास अल्रेडी थे बिटा तो रमेश को अलॉट्मेंट कॉल पे कितना पैसा देना था लेकिन वो ने क्या नहीं कर पाया बिटा पे नहीं कर पाया एक बात बताओ बिटा अगर कोई अमाउंट हमें नहीं रिसीव होता है उस अमाउंट को हम क्या बोलते हैं क्योंकि जनरली जो बच्चे मिस्टेक करते हैं मैं आपको बताता हूं बच्चों से मिस्टेक बड़ी सिंपल सी एक चीज हो जाते हैं बच्चे क्या करते हैं उनको यह लिखता है कि उसने पे नहीं किया अलॉट्मेंट मनी तो वह 500 शेर्स को सीज़े 3 से मुटिप्लाइब करके find out कर लेते 1500 लेकिन अक्चुल में हकर हम ज्यान से देखें तो उसका कितना पैसा अलॉट्मेंट हो मैं नहीं मिला हुआ है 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 सारे बच्चे जली बताऊ है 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 अब सुरेश की कैल्कुलेशन आप लोग बताऊगे बटाव सबसे एक बाह बताऊ सुरेश ने स अब सुरेश को इसूर यानि कितने हुए है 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 तो बटाव सुरेश ने आप्लिकेशन पॉल रूपए की बियोगे बता तो कितने शेर्स पर दे दिया हुआ है 1200 शेर्स पर उसने हमें ट्यू रूपीज दे दिया यानि 2400 रूपीज दे दिया हमने मांगा कितने शेर्स पर दाऊ ओके ओके तो कितना एक्सेस अमांट उसने हमें दिया है बटा ओके हम इसे क्या करेंगे एड़्जस करेंगे शाबाज अब एक बाहर बता बटा जब हम उससे अलॉट्मेंट की वैल्यू मांगेगे तो कितने शेर्स पर मांगेगे 800 शेर्स पर 3 रूपीज यानी 2400 रूपीज हमारे पास अल्रेडी उसका कुछ अमांट अल्रेडी एडवांस में एक्स्ट्र पड़ा हुआ है एक्सेस अमांट ओके एड़्जस कौन सी कॉल पर करते हैं हम हमेशा एड़्जस करेंगे बिटा पहले तो 2400 में से 800 एड़्जस कर लिया तो और कितना हमांट चाहिए था उससे हमें और वो 1600 जब नहीं पेग कर रहा है तो 1600 हमारे लिए क्या बन जाएगा क्या सारे बच्चों को शेर एप्लाइड कैल्कुलेट करना और उसकी टोटल कैल्कुलेशन यह सारे पॉइंट अच्छे से समझ में आए झाल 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 झाल